जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सबका? <laughs> आप देख के हैरान हो रहे होंगे कि ये मैं कहाँ पर जा रही हूँ। जी ये सुबह का वक्त है, तकरीबन साढ़े छः बजे का टाइम है और आफ्टर सहरी नमाज़ पढ़ने के बाद, कुरान पाक की तिलावत के बाद ये मैं यहाँ पर करीबी एक पार्क है तो वहाँ पर मैं वॉक करती हूँ डेली, ब्रिस्क वॉक, ठीक है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज आपके साथ शेयर किया जाए, क्योंकि जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं वो सब माशाल्लाह से मुझे पता है कि वो ख़ुद से प्यार करते हैं और जितने ज़्यादा आप एक्टिव होंगे तो बाकी ज़िंदगी की रूटीन को भी आप और बेहतरीन कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ी सी मेरी आवाज़ और साथ सांस भी you know क्योंकि मैं चल रही हूँ, लेकिन आप देखें कि कितना खूबसूरत सीन है, बर्ड्स की आवाज़ें सुबह सुबह। और जी हमारे यहाँ पर पाकिस्तान में बिल्कुल भी अवेयरनेस नहीं है कि सुबह morning Walk भी कोई चीज़ होती है। बहुत कम लोग इस पर बिलीव करते हैं, लेकिन ये एक्सपीरियंस आप करके देखें, मुझे लगता है कि आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। और मैं क्योंकि जिम लवर हूँ, मैं जिम करती हूँ वर्कआउट, तो मैं Ramzan में वो नहीं कंटिन्यू कर सकी, तो इसलिए मैंने अपनी ये morning Walk रखी है। ये देखें कितना खूबसूरत सब कुछ प्यारा और नेचर के करीब स्पेशली ये बर्ड्स की आवाज़ें आती हैं जब, तो बड़ा अच्छा लगता है सब कुछ। सुबह सुबह ये भी हमद कर रही होती हैं चिड़ियाँ, तोते, <laughs> कौवे, सब कुछ। तो माशाल्लाह से अल्लाह ताला की एक जो है एक कायनात आपको, यानी कि नेचर के करीब तो आपको पता है कि सब कुछ ज़्यादा अच्छे लगने लग जाता है। तो मेरा कहने का मकसद ये है, ये देखें बर्ड्स भी हैं मेरे साथ साथ। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं पार्क में कोई भी नहीं है क्योंकि सब इस वक्त सोए हुए हैं और इतना इसका नुकसान है सहरी खाने के बाद सोना। आप तकरीबन सारा दिन ही सोए रहते हैं और अपनी नमाज़ें भी वक्त पर नहीं अदा कर सकते, तो क्यों ना टाइमिंग्स एक रखी जाए ज़िंदगी की, ठीक है ना, क्योंकि अल्लाह ताला की ये बहुत बड़ी नेमत है और हर काम अगर आप टाइम के साथ करेंगे तो आपको ज़िंदगी का लुत्फ़ उठाने का मज़ा जो है ना वो दोबाला हो जाएगा, मेरा ख़्याल है। तो मैं बहुत कॉन्शियस हूँ ख़ुद को लेके और सेहत आपकी बहुत हंड्रेड परसेंट अच्छी रहती है जिम करने से, वर्कआउट करने से, सुबह morning Walk करने से, क्योंकि मैं रूटीन में अब उस तरह नहीं वर्कआउट कर रही। तो मैं ये कि सहरी के बाद, नमाज के बाद, कुरान पाक की तिलावत के बाद मेरा मामूल है इस पार्क में आना।
और देखें आपको ये, क्योंकि मैं चल रही हूँ तो आपको ऐसे ही बस बातें आप सुने मेरी, साथ साथ देखें, कोई भी नहीं है खैर से। ये देखें सिर्फ मैं ही हूँ। और पहले एक दो कुत्ते यहाँ पर बैठे हुए थे, उनको मैंने भगा दिया, डर लग रहा था मुझे। अभी भी एक नज़र आ रहा है यहाँ दूर। ये देखें, यानी कि कहने का मतलब ये है कि किसी को शौक़ नहीं है ख़ुद पर काम करने का, बहुत कम लोग होते हैं। और अगर ये एक्सपीरियंस आप करें ना ज़िंदगी में, तो सिर्फ़ एक हफ़्ता आपने करना है और आपकी रूटीन बन जानी है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को बहुत सलाहियतों से नवाजा है। और हाँ, हम किसी भी अच्छे काम को करना शुरू कर दें तो उसमें अल्लाह ताला बरकत डाल देते हैं। और अपनी सेहत का ख़्याल रखना, अपने आ, क्या कहते हैं टाइमिंग्स का ख़्याल रखना, ज़ाहिर अल्लाह ताला ने एक ज़िंदगी एक नेमत दी है तो उसके मुताबिक सब कुछ करना तो बड़ा अच्छा लगता है। अच्छा, अब सहरी के बाद वर्कआउट क्यों किया जाता है? अब आप कहेंगे कि रात को चहलकदमी भी कर सकते हैं। जी हाँ, लेकिन सुबह करने के बाद इसके इतने फ़ायदे हैं कि आपकी सुस्ती बिल्कुल दूर हो जाती है। आप और जाके मज़ीद तिलावत कर लेते हैं। यहाँ पर आप नेचर के करीब होते हैं, फ्रेश एयर होती है। जो आपने सहरी में जो कुछ भी खाया होता है वो बड़ा अच्छा हज़म हो जाता है। मैं मुझे हाँ थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा अंधेरा हो तो फिर मैं जॉगिंग भी कर लेती हूँ, भाग लेती हूँ थोड़ा सा। तो ये देखें मुर्ग भी अपनी अजानें दे रहे हैं कि उठ गए, लेकिन बस मैं इसे शेयर करना चाहती हूँ कि आप सुबह की वॉक ज़रूर करें और Ramzan में अपने रूटीन के अंदर आप ज़रूर ऐड करें ब्रिस्क वॉक को। करीब ही किसी पार्क में चले जाएं, दो दिन करके देखें, बिलीव मी कि आपको ज़िंदगी का मज़ा आने लग जाएगा और आप सुस्ती काहली आपकी दूर हो जाएगी, सब कुछ हज़म हो जाएगा जो आपने खाया होगा। और सारा दिन वो कहते हैं ना दिल भारी भारी, बदहज़मी हो गई, वेट गेन हो गया, Ramzan में सुस्ती पड़ गई और ये और वो ना, वो सारी चीज़ें दूर हो जाएंगी। और यहाँ पर ये देखें हर तरह के दरख्त हैं, शहतूत के भी लगे हुए हैं। और ये देखें माशाल्लाह से सूरज जो है वो तलू हो रहा है और किस कदर सब कुछ खूबसूरत लग रहा है। आ, बस मेरे आज का यही पब्लिक मैसेज है, मैं देना चाहती हूँ कि आप भी प्लीज़ सुबह की वॉक शुरू करें मेरे कहने पर, जो मुझसे प्यार करते हैं आ, सब मेरे बहन भाई, ठीक है। तो फिर इंशाअल्लाह ताला कमेंट्स में आप बताना कि आपको भी कैसा फ़ील हुआ। और आपका वेट गेन नहीं होता, जो आपका वेट रहता है स्टार्ट में वही रहता है, ठीक है? तो कहते हैं ना कुछ लोग Ramzan में जी वेट गेन कर लिया, समोसे पकौड़े शाम को खा ले, खा लिए तो ये डाइट भी आपने अपनी आ, की तरफ़ तवज्जो देनी वॉक के साथ साथ। तो अब क्योंकि मैं आपसे बातें कर रही हूँ तो इतनी तेज़ नहीं चल रही तो मेरा टाइम थोड़ा सा कम रह गया। घर जाने <laughs> घर जाने वाला टाइम हो गया। तो मैं अब आपको अल्लाह हाफिज़ करती हूँ। अपना आपने बहुत सा ख्याल रखना है और ज़रा समझना है बात को कि मैं आपको क्या बताना चाह रही हूँ। Thank you so much. जिसने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर लें। और ये देखें कितना बड़ा पार्क है और मैं इसमें तकरीबन एक घंटा वॉक करती हूँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ही पता है कि आप कितना स्ट्रॉन्ग ख़ुद को फ़ील करते हैं। और मुझे तो सुबह सुबह ये परिंदों की आवाज़ें बड़ी प्यारी लगती हैं और वेदर बड़ा खूबसूरत लगता है सुबह। तो इंशाल्लाह होपफुली कि आप मेरी बात को अंडरस्टैंड करेंगे। और इसी तरह हो सकता है कि कल आप मेरे कहने पर वॉक शुरू कर दें और फिर मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कितना अच्छा आपको फ़ील हुआ। चलें जी, अल्लाह हाफिज़। थोड़ा सा ज़रा मैं तेज़ तेज़ कर लूँ। Okay, take care. Next video तक अपना ख्याल रखें और लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।